हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं INCCS channel.
Hello friends, welcome to INCCS Academy of Chinese Language. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एक्टिविटीज़ के ऊपर, और ये एक्टिविटीज़ है आपके होम से रिलेटेड, आपके घर से रिलेटेड, और इससे रिलेटेड हम क्या-क्या चीज़ों पे बात करते हैं हम उसको देखेंगे। How many people are your family, मतलब आपके घर में कितने सारे लोग हैं और कितने लोग हैं। नी चिया, योर फैमिली, नी चिया, यो मीन्स हैव और is there, chi means how many, khou is a major word for ren, ren means people, यहाँ पे रेन मीन्स पीपल आ गया। सो नी chia yo chi khou ren, how many people are you are in your family, आपके घर में कितने लोग हैं। नी चिया यो ची खो रन, सो ची हाउ मेनी, इसको रिप्लेस करना है। बेसिकली जब हम आंसर देते हैं तो यहाँ पर रिप्लेसमेंट हो जाएगा ची how many, so A one two three four five जितना भी है। सो यहाँ पे सेंटेंसेस का आंसर है I have three members in my family. Sentences सारा सेम है, यहाँ पे आई हो गया, वहाँ पे नी था। सो वो चिया, वो चिया यो सन खो रन। खो is a major word for rain, identify के लिए कि आपके यहाँ पे कितने सारे लोग हैं। सो स्पेशली खो फैमिली रन पीपल के लिए यूज होता है मेजर वर्ड। वो चिया यो सन खो रन, I have three members in my family, और मेरे घर में तीन लोग रहते हैं, या जिसमें मम्मी पापा और मैं, ऐसा, ठीक है। वो चिया यो सन खो रन, राइट। सिमिलरली हम क्वेश्चंस देख लेते हैं। Have you bought a house, क्या आपने एक घर खरीदा है। Have you bought a house, house फंग फांगू शॉर्ट फॉर्म फंग, नी माय, नी my, my means buy, नी माय फंग ल, फंग इज, फंग इज हाउस, सो फंग ल मा। और यहाँ पे हम कॉन्सेप्चुअली दो, दूसरे तरीके से भी यूज़ करते हैं, नी माय ल फंग ऊ मा, चूँकि हमने फंग को शॉर्ट किया है, सो नी माय फंग ल मा, शॉर्ट फॉर्म नी माय फंग ल मा। Have you bought a house, क्या आपने एक घर खरीदा है, राइट। सो आपको ध्यान देना है बेसिकली बाय माय, सो माय ल इज बॉट, पास्ट टेंस में हो गया, फंग सो फंग ल, सो नी माय ल फंग मा, have you bought a house, right. अगर आपने खरीदा है तो आपको बताना है वह माय ल फंग I bought house, ठीक है ना, I bought a house, वो माय ला फांग। बट हम यहाँ पे आंसर दे रहे हैं last time I, sorry last month I bought a house, right. So last month 上个月，上个月 last month 我买了房了। यहाँ पे ल पार्टिकल है, अरे मैंने लास्ट मंथ घर खरीदा, तो ल इज अ पार्टिकल। ये बेसिकली एक कॉमन कन्वर्सेशंस में यूज़ होता है, uh, जहाँ पे हम लोग मॉडरेट पार्टिकल्स बोलते हैं इसको, मॉडरेट सेंटेंसेस में। सो Hindi में भी हम लोग इसको यूज़ करते हैं, बट आप इतना जान लीजिए। Last month I bought a house, 上个月我买了房। अगर आप सिंपली माय ल फांग ऊ भी बोलेंगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बेसिकली ये सेंटेंस करेक्ट होता है। 上个月，上个月我买了房屋और我买了房子，这 is actually room होता है यहाँ पे, ठीक है। अब इसको हम दूसरे तरीके से देख लेते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस इसमें क्या आएगा हाउस के ऊपर, do you live in suburbs. Suburbs मतलब सिटी से बाहर, या फिर बेसिकली सबर्ब्स या फिर किसी रेसिडेंशियल स्टेट में आप रहते हैं। सो नी चू चाय चाओ छू मा, चाओ छू, चाओ छू इज एक रेसिडेंशियल स्टेट होता है। बेसिकली सिटीज सबर्ब्स यहाँ पे कहने का मतलब है सिटी से बाहर आउटस्कर्ट में जहाँ पे रेसिडेंशियल स्टेट्स हो। सो नी चू चाय चाओ छू मा, नी चू चाय do you live चाओ छू मा। So do you live in the suburbs, नी चू चाय चाओ छू मा। इस सेंटेंस में ज़्यादा भी डिफिकल्टी नहीं होनी चाहिए आपको, क्योंकि ये पैटर्न्स जो है बेसिकली वैसा ही है। नी चू चाय नार, सो वह चू चाय छंगश, सिमिलरली है। सिटी की जगह पे यहाँ पे सबब आ गया, क्वेश्चंस में आ गया माँ। सो नी चू चाय, नी चू चाय चाओ छू मा, राइट। अब इसका हमको आंसर देना है। अगर हम सबब में रहते हैं सो आंसर देंगे यस में, अगर नहीं रहते हैं तो नो में, ठीक है। तो यहाँ पे basically I live in the suburb, ठीक है, मैं रहता हूँ। सो वो च्या, वो च्या चू चाय चाओ छू, यहाँ पे मैंने च्या यूज़ किया चूंकि मेरा घर सबब में है, मैं जहाँ घर में रहता हूँ उस घर में वो सबब में है। So I live in the suburb, आप इसको एक तरीके से बोल सकते हैं वो चू चाय चाओ छू, बट चाओ छू एक रेसिडेंशियल स्टेट हो गया, घर आपको बताना पड़ता है एक्चुअली। सो वो च्या माई हाउस चू चाय चाओ छू, it means I live in the suburb, और मैं जिस घर में रहता हूँ वो सबब में है, राइट। वो च्या चू चाय चाओ छू। अब नेक्स्ट सेंटेंस देते हैं, my house is in the city, वो房屋在城市, so my house is in city, और वो च्या 我家在城市。So 家 is actually family. So my my family is in the city. हम कहने का आता है कि अगर आप फैमिली के कॉन्सेप्ट में यूज़ करते हैं तभी आप यूज़ कीजिएगा। अगर आप अपने घर को आइडेंटिफाई करने की बात कर रहे हैं तो 家 नहीं यूज़ करना है। 我房屋在城市, my house is in city, और 我家在城市, my family is in the city. मैंने कॉन्सेप्चुअली क्यों लिखा है यहाँ पे, उसका एक रीज़न है, क्योंकि 家 का यूज़ Home में भी होता है बेसिकली, इसलिए 我房屋在郊区, my house is in suburb. और इसको आप अलग तरीके से बोलते हो, I live in a city, so और I live in a village. जैसे कि हमने देख लिया था I live in the city, 我住在城市। यहाँ पे आप हो गया I live in a village, अ ई ग, सो 我住在一个村庄，村庄क्या村庄，这युवांग सो庄。我住在一个村庄。Question हो सकता है आपका, 你住在哪儿？आप आंसर दे सकते हैं 我住在一个村庄，I live in a village, right? So so thank you for all. 谢谢你们，谢谢你们，Thank you so much.